दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा किसी भी Samsung phone me app को hide kaise करते हैं बिना किसी ऐप के। जैसे कि मेरे फ़ोन में अभी आप देखेंगे टेलीग्राम और फेसबुक दिखाई दे रहा है। मैं आपको अपने Samsung phone में इसे hide करके दिखाऊंगा। इसके लिए आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में आ जाना है। इसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है, तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी होम स्क्रीन, इसे आपको ओपन कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है, नीचे आना है तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी hide apps on home and apps screen, जैसे कि आप देख सकते हैं। अगर आपको इस तरह से सेटिंग नहीं मिल रही है तो आपको बैक आना है, अपने मोबाइल की स्क्रीन पर एक सेकंड के लिए लॉन्ग प्रेस करना है। इसके बाद नीचे आपको यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी दोस्तों आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर Hide apps की सेटिंग मिल जाएगी, इसे आपको ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर आपके मोबाइल की सभी apps और गेम दिखाई देंगे। अब मुझे यहाँ पर जो भी ऐप को hide करना है उसे इस तरह से सिलेक्ट करना है। मैंने सिलेक्ट किया फेसबुक को, तो आप देखेंगे हिडन apps में फेसबुक आ गया है। इसी तरह से यहाँ पर हम यहाँ पर इंस्टाग्राम को भी hide कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पर हम डन कर देते हैं। डन करने के बाद अब यहाँ से हम आते हैं बैक, तो आप देखेंगे मेरे फ़ोन में फेसबुक और आपको इंस्टाग्राम दिखाई नहीं देगा, जैसे कि आप देख सकते हैं दिखाई नहीं दे रहा है। इस तरह से आप Samsung ke phone me app को hide कर सकते हैं। अगर आपको दोबारा से ऐप को अनहाइड करना है तो फिर से आपको यहाँ पर स्क्रीन पर लॉन्ग प्रेस करना है, सेटिंग्स में आना है, यहाँ पर आपको Hide apps में आना है और जो भी ऐप आपको अनहाइड करना है उसे आपको यहाँ पर टिक कर देना है, जो यहाँ पर एक निशान बना हुआ है उसे, और यहाँ पर डन पर क्लिक कर देना है, तो ऐप अनहाइड हो जाएगी। आप देखेंगे यहाँ पर आप देख लीजिए टेलीग्राम सॉरी इंस्टाग्राम और फेसबुक दोनों अनहाइड हो गए हैं। इस तरह से आप Samsung ke phone me app को hide कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप अपने Samsung ke phone में किसी भी ऐप पर लॉक लगाना चाहते हैं तो फिर आप ये वाला वीडियो देखना। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो कमेंट में नाइस वीडियो जरूर लिखना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।